बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की, Satguru महाराज की जय।
प्यारे की जय, महाराज की जय।
वंदो Satguru चरण को, करो सुप्रेम प्रणाम।
Satguru चरण को करो सुप्रेम प्रणाम।
अशुभ हरन मंगल करन, धनी श्री देव चंद्र जी नाम। श्री प्राणनाथ निज मूलपति, श्री मेहराज सुनाम। तेज कुंवर श्यामा युगल को पल पल करो प्रणाम। पिया जी को पल पल करो प्रणाम। ए दो विध में तो कही, सुपन हर से उड़ाओ। कहे श्री इंद्रावती उछरंगे, साथ जुगते जगावो, साथ जुगते जगावो। हो वतनी बांधो कमर तुम बांधो। बोलो श्री प्राणनाथ। आप धामधनी श्री राज्य महाराज पूर्ण ब्रह्म सच्चिदानंद इस ग्रंथ के माध्यम से हो वतनी बांधो कमर तुम बांधो, एक प्रसंग है। वतनी का तात्पर्य ही होता है कि जो परम धाम से आए सुंदर साथ, और कमर बांधने का तात्पर्य है तैयार हो जाना। किसे तैयार होना? प्रकृति के अंदर से, इस संसार के अंदर से निकलने के लिए व्यक्ति को कैसे तैयार होना है, इस प्रकरण के अंदर दर्शाया है कि ये ब्रह्मांड बना, उस ब्रह्मांड के अंदर मानव कैसे फंसा हुआ है और फंसे हुए मानव को कैसे निकालना है, ये सारी बातें इस प्रसंग के अंदर वर्णन किया। और इस प्रसंग, इस प्रकरण के अंदर अगले शब्दों में कहूं, सूरत पियाजी सो साधो, कि यदि आपकी सुरता इस दुनिया के अंदर, सुरता यानी आत्मदृष्टि जो संसार की तरफ लगी हुई है, जो हमारी शारीरिक दृष्टि होती जो संसार की तरफ कार्य कर रही है, उस शारीरिक दृष्टि को हम बंद करें और आत्मिक दृष्टि को कैसे खोले, ये इस प्रकरण के अंदर वर्णन किया है। अगले शब्द में ये क्या कहते, तीनों कांडो बड़ा सुखदेव। अब प्रसंग प्रकरण के अनुसार चलेगा। तीनों कांडो बड़ा सुखदेव, कि इस दुनिया के अंदर कोई ज्ञानी हुआ तो सुखदेव मुनि ने बोले ज्ञान कांड, कर्म कांड और उपासना कांड, तीन प्रकार के कांडों का वर्णन किया है। और तीन प्रकार के कांडों का वर्णन करने वाले ऐसे सुखदेव मुनि ने वर्णन किया। भागवत के अंदर एक प्रसंग आया और उस प्रसंग के अंदर एक अलंकारिक, एक पहेलियों के रूप में एक कहानी समझाई गई। और उस कहानियों में सुखदेव मुनि क्या कह रहे कि संसार के अंदर आया हुआ मानव इस ब्रह्मांड में कैसे फंसेगा और फंसने के बाद वो कोशिश भी करेगा तो भी निकल पाएगा। वो ऐसा बंधन में बन जाएगा कि बंधन में बंधने से उसको वो खुद निकाल नहीं पाएगा। जैसे आप कभी कोशिश करना करोड़ियों के देखने, करोड़िया क्या करता है, खुद जाली को बुन डालता है और बुनने के बाद करोड़िया सोचता है कि मैं शिकार को स्वयं ग्रहण करूंगा, लेकिन समय ऐसा आ जाता है कि वही जाली एक दिन उसके गले में पड़ जाती है और जो जाली उसके गले में पड़ती है उस जाली की वजह से वो करोड़िया स्वयं ही मृत्यु को प्राप्त हो जाता है। अब करोड़िया सोचता है कि मैं दुनिया का शिकार करने निकला हूं, लेकिन उसने दुनिया का शिकार या किसी कीड़े मकोड़ा का, मकोड़े का शिकार नहीं किया, उसका शिकार स्वयं वो खुद बन गया। जैसे वो भर्तृहरि कहते हैं, तपो न तप्तम वयम तपता है, कि व्यक्ति तप नहीं तपता, पर क्या होता है कि ईर्ष्या और द्वेष की अग्नि में व्यक्ति खुद तप जाता है और इतना तपता है कि कहा जाता है चिता की अग्नि तो व्यक्ति को दो घंटे तीन घंटे में भस्म कर देती है, पर ईर्ष्या की अग्नि धीरे धीरे व्यक्ति को भस्म करती है और वो इतनी तेजी नहीं लगती। जैसे कहा जाता है कि स्लो पॉइजन जहर धीरे धीरे व्यक्ति को मारता है, इसी तरह बोलिए ईर्ष्या की अग्नि, द्वेष की अग्नि मानव को धीरे धीरे तबाही की ओर ले जाती है। और वही बात इसके अंदर वर्णन करें कि एक कहानियों के रूप में समझाना चाहते हैं और क्या कहना चाहते हैं। तीन के पर्वत ढांपिया, एक पहेली है कि तिनके पर्वत ढांपिया, तिनका यानी घास का छोटा सा टुकड़ा बोले पूरे डूंगर को ढक देता है। आपको सुन करके ऐसा लगता हो कि ये तो एक ऐसी कहानी जिस कहानी को सुनने के बाद विश्वास करने लायक नहीं है। सो तो कहूं ना देखिया, अगले शब्द में कह रहे चींटी पांव कुंजर बंधाए, कि कीड़ी ना पगमा हाथी बंध जाता है। जैसे कबीर जी की वाणी आपने कभी सुनी हो तो कबीर जी कहते बरसे कंबल भीगे पानी। कुछ ऐसी वाणी है जो समझ में आना बहुत मुश्किल है। और इसी तरह ये जो सुखदेव मुनि वर्णन कर रहे कि कीड़ी के पग में कभी जिंदगी में हाथी बन सकता, करोड़ों कीड़ियां एक हाथी के पग पर चढ़ सकती, पर एक हाथी कभी भी कीड़ी के पग में बंध सकता नहीं है। चींटी हस्ती को बैठी निगल, ये सारे के सारे जो पहेलियां हैं, कहानियां हैं, वो समझा रहे कि एक कीड़ी बोले हाथी को खा गई, और अगले शब्द में क्या करें, ताकि कहूं ना परी कल। सारी दुनिया में बोले इन, इस कहानी को कोई समझ नहीं पाया, लोगों ने सुनी जरूर पर आज तक किसी ने देखी नहीं कि किसी कीड़ी ने हाथी को खाया नहीं, ऐसी कोई कहानी जीवन में घटित हुई नहीं। इसीलिए ये जो अलंकारिक वर्णन है, जैसे एक उदाहरण देता हूं। एक बार कलयुग का जब प्रारंभ हो रहा था ना, तो कलयुग के प्रारंभ में भगवान श्री कृष्ण और पांच पांडव जंगल में भ्रमण करने गए, तो उन्होंने तीन कुओं को देखा। तीन कुओं को देखा तो उन तीन कुओं को देखने के बाद एक कुआं है जो पहले नंबर का लास्ट वाले कुएं को भर रहा है, पानी दे रहा है, पर बीच वाला कुआं बिल्कुल सूखा हुआ है। तो ये बात भीम को समझ में नहीं आई और भीम ने कहा कि भगवान ये बात समझ में नहीं आई कि बीच वाले कुएं को फर्स्ट वाला कुआं पानी नहीं देता पर लास्ट वाले को देता है। बोले इसकी बात हमें जरा समझा दो। तो भगवान श्री कृष्ण कहने लगे कि इसका तात्पर्य कि कलयुग आने वाला है। बोले इससे क्या लेना देना कुओं से? बोले कुओं से केवल इतना लेना देना है कि एक प्रसंग ऐसा बनेगा कि भाई भाई का पेट नहीं भरेगा पर साले का अवश्य भरेगा।
होता है ना, घरों में ऐसी घटनाएं चलती रहती गांव में। तो बोले भाई भाई का पेट नहीं भरेगा पर साले का अवश्य भरेगा, ऐसा समय आने वाला है। ऐसी बहुत सारी पहेलियां थी और इस तरह ये भी एक पहेली है। और ये पहेली जो हुई, इस पहेली का कारण अब अगले चरण में क्या करे, ब्रह्मादिक ब्रह्मा को कहे। अब एक प्रसंग घटित होता है, भागवत के अंदर एक प्रसंग आता है कि ब्रह्मा जी के चार मानसिक पुत्र हैं, सनक, सनंदन, सनातन और सनत कुमार। ये चारों ऋषि हैं, परम तपस्वी है। परम तपस्वी होने के बाद भी एक दिन इनके मन में संशय हुआ। और संशय कैसा हुआ, कह रहे हैं जीव मन दो भेले रहे। ब्रह्मा जी को कहा कि ये पिताश्री, ये बताओ कि ये जीव और मन अनादिकाल से साथ में थे कि सृष्टि बनने के बाद साथ में हुए? अब अनादिकाल से साथ में है तो बोले उसका खुलासा करके बताओ, और सृष्टि बनी तब से साथ में उसका भी खुलासा करके बताओ। अब ब्रह्मा जी भी घबराए कि ये सृष्टि के प्रारंभ से साथ में है कि अनादि काल से साथ में है, क्योंकि आपसे जैसे किसी ने कुछ कहा कि बोले आप अपने पूर्व जन्म के संस्कार को लेकर के घूमते या नहीं घूमते, तो पहले तो आप कहेंगे हम लेके घूमते नहीं हो। पर अगली वाणी के अंदर खुलासा आएगा कि कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो हम सदा साथ में लेके घूमते। कह रहे हैं कि जीव मन दो भेले रहे या अलग। अब अगले शब्द में क्या रहे, ए भेले हुए आद के, के भेले है सदा अनाद। कह रहे कि अनादिकाल से, यानी જ્યારે સૃષ્ટિ નથી બની ત્યારથી ભેગા છે કે પછી સૃષ્ટિ બન્યા પછી સાથ થયા। ये कब से है बोले, दोनों अलग अलग है, कब कब साथ में हुए, जरा इनका वर्णन करो। जैसे आपको किसी ने पूछा कि आप राजन स्वामी जी के सानिध्य में कब आए, 2022 में आए कि 2015 में आए, तो उत्तर क्या मिलेगा, 2022 में। इसी तरह करे कि सृष्टि बनने के बाद मिले तो भी बताओ, और सृष्टि से पहले मिले तो भी जरा खुलासा करके बताना। अब ब्रह्मा जी सोच में पड़ गए कि करूं तो करूं क्या, इसका उत्तर मैं कैसे दूं। विचार करते करते ब्रह्मा जी स्वयं उसका उत्तर नहीं दे पाए। और ना उत्तर दे पाने के कारण से ब्रह्मा जी ने सोचा कि इसका उत्तर मैं विष्णु भगवान से पूछूं। और विष्णु भगवान से पूछने के लिए ब्रह्मा जी ने जिस जगह पर खड़े थे वहां से आंख बंद की, मनोमन भगवान विष्णु को याद किया और याद करने के बाद भगवान विष्णु को आत्मिक दृष्टि से देख करके प्रार्थना करते कि हे देव, मेरे पुत्रों ने सवाल किया है ये कि जीव और मन दोनों अनादिकाल से इकट्ठे हैं कि आदिकाल से, संसार बनने के बाद से हैं या संसार से पहले से हैं। अब विचार में पड़ गए कि आखिर मुझे समझ में नहीं आया, इसलिए हम आपके चरण में आए। विष्णु भगवान ने कहा चिंता मत करो, मैं आपके प्रश्नों का उत्तर अवश्य दूंगा। और विष्णु भगवान ने भागवत में लिखा है कि एक सुंदर हंस का रूप धारण किया और सुंदर हंस के रूप को धारण करके विष्णु भगवान चार ऋषियों के सानिध्य में आए। सनक, सनंदन, सनत कुमार और सनातन इनके पास आए। हंस रूप धरो सुंदर, लिए सनकादिक के चित्त हर। इतने सुंदर रूप को धारण करके आए और चारों ऋषियों के मन को ग्रहण किया, हर लिया। मन को हरने के बाद चारों ऋषि विष्णु भगवान है ऐसे समझ तो गए। जीवे हंसो करी पहचान, चारों चरण लगे भगवान। चारों ने मान लिया कि ये विष्णु भगवान है, इतना सुंदर पक्षी दुनिया में कोई हो सकता नहीं। हंस बहुत देखे पर बोले इतना सुंदर हंस हमने कभी किसी का देखा नहीं। फिर मने यो किया विचार, जैसे ही पहचान की उतने में मन आकर के टपका और कहने लगा ना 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 ना, बोले ये विष्णु भगवान नहीं है, ये तो बोले एक पक्षी है, ये विष्णु भगवान हो सकता। एक बार पहचान की, दूसरी बार में पहचान खत्म। ये है मन की शक्ति जो जीव के ऊपर भी भारी पड़ जाती। आपने वो अमरवेल देखी कभी? पीली पीली वेल आती है, ना किसी उसका जड़ ना मूल, पर भारी वो सब पर पड़ती है। जिस झाड़ झाड़ पर लग जाए ना, उस झाड़ को उजाड़ देगी, पर वो कभी उजड़ेगी। ये मन ऐसा ही है, जिस मानव पर चढ़ गया, भारी पड़ गया, वो मानव उजड़ जाएगा, पर ये कभी उजड़ने वाला।
इसी का नाम मन है। इसलिए वाणी में कहा है, मन ही देवे सत साहेबी, मन ही करे फजीत। कि ये मन है चाहे तो किसी को श्रेष्ठ सिंहासन पर बिठा देगा, और यही मन है कि किसी को धीरे धीरे ऐसे लटका देगा कि कहीं उसका अस्तित्व भी बचेगा। चाहे तो ये मन मोक्ष को प्राप्त करवा देगा और चाहे तो ये मन नरक को प्राप्त करवा देगा। इसलिए ऋषि मुनियों ने कहा, मन ही मनुष्याणाम मोक्ष कारण बंधनम, कि मन ही एक ऐसा वस्तु है, ऐसा तत्व है जो चाहे तो व्यक्ति को मोक्ष प्राप्त करवा सकता है और चाहे तो वो व्यक्ति को नरक में ले जाता है। व्यक्ति के ऊपर डिपेंड होता है कि व्यक्ति मन के वशीभूत होता है या फिर जीव के अनुसार चलता है। इसलिए दोनों परिस्थितियां बताई। और उपनिषद की भाषा में कहूं तो उपनिषद में इसी के विपरीत एक संदेश दिया। उपनिषदकार कहते, कुर्वन्नेवेह कर्माणि जिजी विषय शतम सम एवं एवं त्वयि नान्यो थेतोस्ति ना कर्म लिप्यते नरे। के हे मानव, ये मन मानव को लिप्त कर देगा और जिस दिन ये मन मानव को इतना लिप्त करेगा कि ये मोह के बंधन में बांधता चला जाएगा और इतना बांधेगा कि बांधते बांधते मानव को ये फांसी के फंदे तक ले जाकर के खड़ा कर देगा। इसलिए मन से मानव मोह की ओर गतिशील होता है और मोह की ओर गतिशील होने के कारण से सत्य और असत्य की पहचान मानव को कभी नहीं हो पाती। एक बात बताऊं, औरंगजेब के दरबार के अंदर श्रीजी साहिब जी पधारे। औरंगजेब आज से नहीं, वर्षों से राह देख रहे थे। जो औरंगजेब जिसको पता था कि कल के दिन खुदा इस दुनिया के अंदर आएंगे, आवसी रब आलम का कि इस दुनिया का मालिक आने वाला है और आकर के क्या करेगा, तो बोले इस दुनिया के अंदर आकर के वो खुदा इस दुनिया को अपने परमधाम ले जाएगा और एक सत्य की पहचान देगा। इसलिए जो औरंगजेब राह देख रहा था, इस औरंगजेब ने खुदा की पहचान के लिए मानो ना मानो औरंगजेब ने मंदिर तुड़वाने शुरू कर दिए, जिसका शास्त्र में जिक्र है कि जब औरंगजेब को पता चला कि कल के दिन खुदा इस दुनिया में आएंगे, तो उनको ये बात भी पता चल गई थी कि खुदा आएंगे तो हिंदू तन में आएंगे, पर मुसलमान तन में आने वाले नहीं हैं। उसी औरंगजेब ने शुरुआत कर दी कि किसी हिंदू तन में आएगा तो किसी मंदिर में होगा। इसलिए औरंगजेब ने धीरे धीरे मंदिरों को तुड़वाना प्रारंभ किया। तीन बार मंदिर में जाकर के बोलता था, हे खुदा, आप यदि इस दुनिया के अंदर आ गए हो तो आप बाहर निकलो, बाहर निकलो और बाहर निकलो। यदि कोई अंदर से नहीं निकला तो उस मंदिर को तुड़वा देता है। ये बात भविष्य शास्त्रों के अंदर पहले से लिखी थी। प्रासाद पतनम चैव तीर्थानाम च यदाप्यत तदा बुद्धो भविष्यति हिति में निश्चयामति। कि जब मंदिर टूटे जा रहे होंगे और टूटते समय वो परब्रह्म इस दुनिया के अंदर आएंगे, पर आने के बाद जो मंदिर तुड़वा रहा होगा, जब खुदा उसके पास जाएगा पर वो खुदा को पहचान पाएगा नहीं। कुरान के अंदर लिखा कि जब खुदा इस दुनिया के अंदर आएगा तो वे की व्यक्ति आंख का अंधा और कान का बहरा हो जाएगा, उसको उसकी पहचान नहीं हो पाएगी। बारह मोमिन संदेश लेकर के गए दिल्ली के दरबार के अंदर। औरंगजेब को संदेश दिया, पर संदेश देने के बाद औरंगजेब ने संदेश भी सुना, पर आज वही दशा होती है जो वर्षों पहले मोहम्मद साहब ने कुरान में कही थी, आंख के अंधे और कान के बहरे। औरंगजेब संदेश सुनने के बाद कि आखिरुल जमा इमाम मेहदी आ गए हैं, पर उनका मन था, वो ये कहता था ये तो हिंदू वैरागी है। जैसे सनकादिक को क्या लगा, ये तो हंस एक पक्षी है, इसको हम कैसे मान सकते हैं। इसलिए जैसे सनकादिक सनत सनंदन और सनातन और सनत कुमार ने जैसे विष्णु भगवान को हंस रूप समझ करके स्वीकार करना छोड़ दिया, इसी तरह औरंगजेब ने बाहरी शरीर को समझ करके सोचा कि ये तो कोई हिंदू वैरागी कोई संत है, मैं इसको खुदा मानता नहीं हूं, और नहीं माना औरंगजेब ने। उसी प्रसंग को वर्णन करे कि एक तरफ आत्मा पहचान करेगी, एक तरफ जीव पहचान करेगा, पर तभी मन क्या करेगा, मानव को रोक देगा। हमारे साथ भी ऐसा होता है। ज्ञान की सभा में बैठने के बाद शायद बुद्धि में कुछ आने लगता है, जैसे चूल्हे के पास पड़ा लोखंड गर्म हो जाता ना, ऐसे व्यक्ति सभा में बैठता बैठता हाँ जी बात तो सही है, पर जैसे ही मन से जाता है ना, वो था पर इधर घर में चल सकता नहीं, ऐसी दशा हो जाती है। तो कह रहे कि ये मन ऐसा है जो हमें सत्य से अवगत करने से, परि-, परिचित करने से, पहचान करने से क्या करेगा, रोक देगा। इसलिए इस प्रसंग को कह रहे, फिर मने यो विचार, यो किया विचार, ले नजरों देखा आकार। क्या देखा उसने? शरीर को देखा। जैसे औरंगजेब ने सोचा कि ये तो कोई सूफी संत है, इसमें आखिरुल जमा इमाम मेहदी खुदा नहीं।
उसने जैसे शरीर की पहचान की, सनकादिक ने भी वैसे क्या किया, शरीर की पहचान की। जो जीवे करी पहचान सो मन ने तभी दई भान, कि तुरंत उस पहचान को उसने क्या कर दिया, रोक दिया। और रोक देने के कारण से फिर सनकादिक के यो पूछिया, तुम कौन हो, यो कर कहा कि ये बताओ कि तुम कौन हो। विष्णु भगवान कहने लगे कि एक बार तो मैंने अपनी पहचान दे दी, पर तुम्हें ये बात समझ में आई नहीं, और ना समझ में आने की वजह से बोले अब आप इस दुनिया के अंदर पूरी कोशिश कर लो तो भी कुछ होने वाला नहीं है। और इस तरह चित्त किए चारों के धीर पर ना हुए जुदे खीर नीर से। बोलो श्री प्राणनाथ। सबके चित्त को हरा, सबके मन को हरा, पर हरने के बाद भी सनकादिक ऋषि मुनियों उनका जो मन था उनको दबा देता है। और दबाने के कारण से बोले हम एक पहचान नहीं कर पाए। अब जरा ध्यान के साथ, जीव आदिनारायण का अंश है और आदिनारायण का अंश होने के कारण से प्रकृति के अंदर से बनने वाली वस्तु क्या है? मन है। सृष्टि का जब प्रारंभ होता है तो आपने सृष्टि के प्रारंभ में सुना होगा, ना ईश्वर ना मूल प्रकृति, कि ना ईश्वर था ना कोई प्रकृति का अस्तित्व था। उस समय केवल ब्रह्म था। तो जब केवल ब्रह्म था तो मन भी था उस समय नहीं। और जब मन भी नहीं था, कुछ भी नहीं था उस समय की बात, और मन का जो वर्णन किया कि कब यह मन बनता है, तो बोले प्रकृति के बनने के बाद, महतत्व के बनने के बाद, महतत्व के बाद अहंकार, और अहंकार के बाद महत, महत तत्व को कई बार बुद्धि का स्वरूप भी माना जाता है, जो बहुत सूक्ष्म है। इसके बाद इस मन की उत्पत्ति होती है। इसलिए एक बात याद रखना कि यही मन सृष्टि के बाद बनता है, सृष्टि से पहले कभी होता नहीं। इसलिए इस सृष्टि के बनने के बाद जीव और मन का मिलाप होता है, और जीव और मन का मिलाप होता है, वो मिलाप अलग कब होता है, तो इसका भी कारण है। हर मानव के पास एक अंतस्करण है। अंतस्करण ऐसे एक तत्व है, जैसे किसी मोबाइल की मेमोरी को आप, छोटी सी मेमोरी होती है पर भरा हुआ पूरा बहुत कुछ होता है, बहुत सारे पिक्चर भी आ सकते, बहुत सारी चीजें भी आ सकती है, उसमें अनंत चीज भजी, भरी रहती है। इसी प्रकार से अपना जो चित्त रूपी मेमोरी है, इस चित्त रूपी मेमोरी के अंदर इतनी सारी चीज भरी हुई है कि जिसका आप आंकलन नहीं कर सकते।
लोग कहते हैं कि विधाता के पास जब व्यक्ति मर के जाता है तो वहां जाकर के फाइल खुलवाता है, पर जानते हो वो फाइल कौन लेकर के जाता है? हम खुद लेके जाते। विधाता के घर कोई फाइल होती नहीं है। वो फाइल क्या है? ये अंतस्करण ही है। और अंतस्करण के अंदर ऐसी ऐसी चीज भरी पड़ी रहती है जिसको आप सोच भी नहीं सकते। एक उदाहरण देता हूं। कभी आपने एक चीज देखी, खेतर के अंदर पानी पड़ने के बाद यदि वावेतर हम यदि बाजरा का करते हैं, पर घास का कभी वावेतर करते? कभी वावेतर? पर तो भी वो घास उगता कि नहीं उगता? बोलिए तो सही, बोलो श्री प्राणनाथ। वो घास उगाता है क्योंकि उसका अंदर पड़ा हुआ, जमीन के अंदर पड़ा है, वो घास उगेगा ही उगेगा। और घास के उगने से पता चलता है कि ये जमीन के अंदर था। आपने कभी सोचा इंजीनियर कॉलेज होती है, मेडिकल कॉलेज होती है, साइंस कॉलेज होती है, कॉमर्स कॉलेज होती है, आर्ट्स कॉलेज होती है, पर कभी गालियों की कॉलेज देखी? नहीं देखी। किसी ने गालियों की चोपड़ी देखी कभी? किसी ने पढ़ी हो तो नहीं पढ़ी। पर जब मौसम बना और गालियां आर पार शुरू हो गई, कभी-कभी तो हम भी चिंता में पड़ जाते कि हमारे जैसे वक्ता फैले इनके सामने। बोलो श्री प्राणनाथ। ऐसी चलती मान लो बड़ी-बड़ी फाइलें खुल रही हो, लिखने वाला लिखे ना तो वर्णन करता करता थक जाएगा, एक किताब लिख देगा, पर गालियों की कभी कमी पड़ती? कभी देखा ये गालियां कहां रहती है? कभी किसी ने नहीं देखा। कहां भरी पड़ी रहती वो भी नहीं पता, पर ये गालियां होती अवश्य है। बताओ ये फाइल कहां खुलेगी? सीधा यमराज के घर से। बोलो श्री प्राणनाथ। कोई रोक टोक नहीं, यमराज के घर ही खोलेगी। और जैसे ही यमराज खोलेगा क्या कहेगा? इसकी टिकट सीधे नरक की काट दो, ये तो नरक के लायक ही है। फाइल पूरी किसकी बनाई हुई है? गालियों की भरी पड़ी है। ये सारी चीज कहां ऐड होती है? चित्त के अंदर। चित्त के अंदर हो रही ऐड वस्तु, इस चित्त की वस्तु को बाहर कौन लेकर के आता है? मन, बुद्धि। अंदर पड़ी वस्तु की फाइल को दो ही तत्व खोलते, एक का नाम है मन और दूसरे का नाम बुद्धि।
साधु मिले तो बोले अच्छे से प्रणाम करो। किसने विवेचन किया? बुद्धि ने। बेकार इंसान मिला तो बोले रहने दो। किसने विवेचन किया? बुद्धि ने। लड़ाई हुई तो मन कहने लगता then जितना दे सकता है। बोलो श्री प्राणनाथ। ये दो ही ऐसे हैं, दुनिया में फाइल कोई खोल सकता है तो मन और बुद्धि, और ऊपर कोई फाइल खोल सकता है तो यमराज। इसलिए अंतस्करण मानव का जो है, जो चित्त के साथ जुड़ा है, ये चित्त के साथ जुड़ा हुआ अंतस्करण मानव को चाहे तो वो नरक का गामी बना सकता है और चाहे तो वो परमधाम गामी बना सकता है। हमारे हाथ में है कि हम इसको कैसे लेके चले, ये हमारे हाथ में रहता है। और इसलिए ये प्रकरण हर मानव को यही सूचित करना चाहता, मन चाहे तो मानव को नरक ले जाए और मन चाहे तो मानव को परमधाम ले जाए, पर ये मन ही सब कुछ है। इसलिए मैंने पहले कहा, मन ही मनुष्याणाम कारण मोक्ष बंधन बंधयो, कि ये मन ऐसा है या तो बंधन में बांध सकता है या बंधन से मुक्त करवा सकता है। मानव के हाथ में है। और उसी को अगले में वर्णन किया कि कैसे बोले कीड़ी हाथी को निगल जाती, छोटी सी कीड़ी है पर ये हाथी को खा कैसे जाती है? बोले छोटी सी चींटी हाथी को खाने का तात्पर्य है कि मन का कोई अस्तित्व नहीं है, पर तो भी ये मन जीव को दबा के बैठा है, तो भी ये मन जीव को मोह के बंधन में लटका के बैठा है। और तिनके पर्वत ढांपिया कि ये छोटा सा मन करोड़ों सूर्यों के समान, कहा जाता है कि 16 करोड़ सूर्य के समान जीव का प्रकाश है। ऐसे सूर्य समान प्रकाशित उस जीव को ये छोटा सा मन ढांक देता है। इसलिए जीव को क्या वर्णन किया? पहाड़ समान, डूंगर समान, कि इतने बड़े जीव को इसने ढक दिया। और कीड़ी से के पैर में हाथी बंधाना, मतलब कि एक छोटा सा मन पूरे जीव को बांध करके अपने आगे पीछे घुमाता रहता है, और यही जीव मानव को मोह के बंधन में डालता है। मोह के बंधन में पड़ने के कारण से अब जीव के ऊपर शासन किसका हो गया? मन का।
और मन के शासन होने की वजह से अब जैसा मन चाहेगा वैसा जीव करेगा। और जीव जो मन के बंधन में आता है तो सबसे पहले किसी तत्व को प्राप्त होता है। वो कौन से तत्व को प्राप्त होता है? मोह तत्व को प्राप्त होता है। कौन से तत्व को? और मोह तत्व में बंदा मानव कैसे इस दुनिया में बंध जाता है, छोटी सी कहानी है, उस कहानी के साथ मैं अपने प्रवचन को बंद करूंगा। छोटा सा ये मन जीव के ऊपर भारी हुआ और जीव को मोह के बंधन में फांसे में लटकाता है। उसका उदाहरण देता हूं। एक बार एक भाई था जिसकी पत्नी भी मर गई और बेटा भी मर गया, सब कोई मर गया, पर मोह का बंधन इतना ज्यादा था उसको कि मोह के बंधन के कारण से उस व्यक्ति ने क्या किया, उसके पास जो हीरे थे वो चिंता में पड़ गया कि मैं मरूंगा तो इस हीरो को रखूंगा कहां से। सब लोगों को पता है कि मरने के बाद व्यक्ति छोटे से नाक के उस कांटे को नहीं रखने देते हैं, तो हीरो को कौन छोड़ेगा। तकरीबन बत्तीस हीरे उसके पास पड़े और बत्तीस हीरे होने के कारण से वो चिंता में पड़ गया कि मैं साथ में लेके मरूंगा। जब कि इस दुनिया में कोई व्यक्ति कुछ लेके जाता, पर यह सोचता है कि मैं लेके जाऊंगा, बिना लिए नहीं जाऊंगा। सोचते सोचते उसके दिमाग में एक आइडिया आई, क्यों ना बोले मैं पेट में डाल लेता। जिस समय ये उसने चिंतन किया उस समय ऑपरेशन की सिस्टम नहीं थी। मन में विचारा कि क्यों ना मैं म-, उसको पेट में डालूं। सुबह उसका नौकर आया, नौकर के आने के बाद नौकर को कहा कि ये काम करना, सूजी बना देना, शीरो बनाना, मैं शीरो खाना चाहता हूं। तो उसको बना के दिया। आपने कभी वो बादाम वाली मिठाई देखी? पेड़ा के ऊपर एक एक बादाम चिपका दिया जाता है। આ વ્યક્તિ એટલું જ કામ કર્યું કે હર શીરાના લડ્ડુ બનાવ્યા અને લડ્ડુ ઉપર એક એક હીરાને ચોંટાડી દીધો। आज तक आपने बादाम की मिठाई देखी, पर यह कौन सी थी? हीरो की मिठाई। एक एक करते करते बत्तीस हीरे अंदर उतार दिए। और उतारने के बाद धीरे धीरे हुआ क्या कि दिन में तो खा लिया, लेकिन ये मगरमच्छ का पेट नहीं जो पत्थर को पचा जाए, ये इंसानी पेट है, उसके अंदर छोटी सी पांच एम एम की पथरी पड़ जाए तो मानव को हिला देती, और ये हीरे हिला हिलाए ना, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। સાંજના ચાર વાગે થોડુંક પેટમાં ગુડગુડ થાય એટલે दर्द बढ़ा और दर्द बढ़ने के बाद वो व्यक्ति सोचने लगा कि पीड़ा बढ़ गई है। पूरी रात परेशान रहा, लूज मौसम हो गए। सुबह के पांच होते होते राम नाम सत्य हो गया। वो राम नाम सत्य हुआ, मर गया वो। मरने के बाद हुआ कि मरने के बाद उनके भाइयों ने सोचा कि इसको जलाने बाद में ले जाएंगे, पहले हीरे कहां वो खोजो बोले। तिजोरियों को देखा, ताले तोड़ दिए, नहीं हाथ में आया। पहले के लोग दीवालों में अंदर कुछ रखा करते, दीवालें भी तोड़ डाली, कुछ हाथ में नहीं आया। कुछ लोग जमीन में गाड़ के रखते थे, वो भी तलिया भी खोद दिया तो भी कुछ हाथ में आया। समाज वाले लोग कहने लगे जला तो दो, बाद में खोजना बोले। ले गए शमशान घाट में। नौकर साइड में बैठा था, उसकी तरफ आंखें दिखा करके कहने लगे हीरे नहीं मिले तो इसके साथ तू भी जाएगा। सेठ गया तो गया, नौकर भी, नौकर चिंता में पड़ गया। नौकर कहने लगा सेठ आप तो गए गए पर मेरा भी पत्ता कटवा गए। परिणाम ये हुआ कि वो जल गया। जलने के बाद नौकर बोला कि जब मरना ही है तो घर क्यों जाऊं, यहीं बैठा रहूं। नहीं गया नौकर। बाद में नौकर को पता चला कि हीरे कहीं और नहीं, कहां पड़े थे, पेट में। और वो जला तो हीरे धीरे धीरे नीचे आ गए, हीरे चमकने लगे। नौकर कहने लगा सेठ ले जाना चाहते थे पर ये गए। आप सोचिए, एक मोह का बंधन कहां पर लाके लटका दिया, फांसी के फंदे तक। ये मन मोह की तरफ आकर्षित होता है, विषयों की तरफ आकर्षित होने के बाद जीव को दबाता है और जीव मोह के बंधन में फंसता चला जाता है। और फंसता फंसता जीव इतना सोचता है कि सारी दुनिया में जो कुछ है मेरा हो जाए तो मैं सुखी से जीऊं, पर कभी सुखी से जी पाएगा। वाणी में एक ही शब्द में कहा, मेरी मेरी करत दुनी जाते बोझ ब्रह्मांड, सिर लेवे पांव पलक का नहीं भरोसा, तो भी सिर सर्जन को ना देवे। कि ये प्रसंग ऐसा है कि ये मोह के बंधन में पड़ करके मानव पूरे संसार को अपना समझने लगता है, पर ये भूल मत करना, ये ना किसी का हुआ है और ना किसी का होगा। आया है सो जाएगा राजा रंक फकीर, कोई सिंहासन चढ़ी चले कोई बांधे जात जंजीर। इस धरती के अंदर कई राजा बन के आए, कोई रंक बन करके आए, कोई कोई धरती का मालिक बन पाया नहीं, ना ही किसी वस्तु का मालिक बन पाया। इस दुनिया से खाली हाथ आया मानव, खाली हाथ जाए गया।
और वही बात इन शब्दों में कह रहे कि ये मन जो जीव को दबा दिया, और जीव के दबने से क्या हुआ कि जो परम धाम की आई हुई ब्रह्म सृष्टि इस खेल को देख रही है, जीव को मन ने दबाया और मन के, अरे मन ने जीव को दबाया और जीव के दबने से आत्मा भी बेचारी क्या हुई, मोह के बंधन में आ गई। और मोह के बंधन में आने से आत्मा अपने परम धाम की बातों को भूल गई, परमात्मा के स्वरूप को भूल गई। सच्चे स्वरूप को पहचानने से आत्माएं भी स्वीकार करना तैयार नहीं हुई। और इसी तरह औरंगजेब जैसे लोग इस दुनिया में अनेक हैं जो आज भी परमात्मा के स्वरूप को पहचान पाए नहीं है। जैसे वाणी में का आपण हजी नथी ओळख्या जुओ विचारी मन, कि हम भले ब्रह्मवाणी के साथ रहते पर अभी पूर्ण पहचान हुई नहीं है। तो यही प्रसंग बता रहा है कि हम यदि सानिध्य में बैठे तो जीव को मन के बंधन में ना फंसने दे और आत्मिक दृष्टि से इस ब्रह्म ज्ञान की पहचान करे और अपनी आत्मा की पहचान करे और उस आत्मा के मालिक को जाने कि हम कौन और हम किसकी अंगना है। ये जान करके हम इस बंधन के अंदर से छूट करके हम मोक्ष की ओर गमन करें, परम धाम की ओर गमन करें। ये प्रकरण यही कहना चाहता है। भव सागर को नाही छे सुखजी यो मुख जाहिर कहे कि इस भव सागर के अंदर, यानी ये मोह जल के सागर के अंदर कोई व्यक्ति इस दुनिया से बच नहीं पाया। हर व्यक्ति इस बंधन में बंधा रहता है और इस बंधन में बंधने के बाद कोई इससे मुक्त नहीं हो पाता है। इसलिए जितना समुद्र सुंदर दिखता है पर समुद्र का पानी पीने लायक नहीं होता। इसी तरह जितनी दुनिया और मोह अच्छा लगता है पर यही मोह आत्मा और जीव के लिए खतरा है। बोलो श्री प्राणनाथ। इसलिए प्यारे सुंदर साथ जी, मोह के बंधन को छोड़े और जीव को उस मन के अंदर दबा हुआ है, इस जीव को मन से मुक्त कराए, ताकि ये जीव मन से जब मुक्त होगा तो ये आत्मा की तरफ दृष्टि करेगा, और जिस दिन ये जीव आत्मा की तरफ दृष्टि करेगा तो आत्मा उसको सत्य की पहचान कराएगी। ये प्रकरण एक सत्य की ओर ले जाता है। इन्हीं के साथ मैं अपनी वाणी को विराम दूंगा। बोलो श्री प्राणनाथ
प्यारे की जय।